हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल happy online study में। तो आज हम इस वीडियो में बताएंगे आपको 12 अक्टूबर में जो एग्ज़ाम हुआ है आज ही के दिन, उसका सभी क्वेश्चन इस वीडियो में देखेंगे। all shift का क्वेश्चन देखेंगे जो कि Gk Gs current affairs से रिलेटेड सभी क्वेश्चन को इस वीडियो में देखेंगे। अगर पहली बार हमारा यूट्यूब चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंचे। तो चलिए चलते अपने क्वेश्चन की तरफ। हमारा क्वेश्चन था थर्ड शिफ्ट में विश्व युवा दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? तो विश्व युवा दिवस आपका स्वामी विवेकानंद जी के याद में मनाया जाता है। और कब मनाया जाता है? तो 12 जनवरी को विश्व युवा दिवस मनाया जाता है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका के किस राष्ट्रपति को नोबेल प्राइज़ दिया गया है? तो आपका बराक ओबामा को 2009 में नोबेल प्राइज़ से सम्मानित किया गया है। आपको याद रखना है, बराक ओबामा को 2009 में नोबेल प्राइज़ दिया गया है। नेक्स्ट है, तुर्कमेनिस्तान का मुद्रा क्या है? तुर्कमेनिस्तान का मुद्रा क्या है? करेंसी ऑफ तुर्कमेनिस्तान। तो आपका राइट आंसर होगा मनात। मनात तुर्कमेनिस्तान का मुद्रा है, करेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पंचायती राज समिति अमेंडमेंट संबंधित हैं। पंचायती राज समिति 73 अमेंडमेंट से संबंधित हैं, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। खेल दिवस कब मनाया जाता है? खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो खेल दिवस आपका 29 अगस्त को मनाया जाता है। 2012 में इसका सरकार के द्वारा गठन किया गया था और हॉकी के जादूगर ध्यानचंद की याद में मनाया जाता है। आपको याद रखना है हॉकी के जादूगर कौन है? तो मेजर ध्यानचंद। और इसका शुभारंभ कब हुआ था? स्टार्टिंग 2012 में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। नेक्स्ट है राजस्थान के मुख्यमंत्री। तो सीएम से भी क्वेश्चन दे रहे हैं, पीएम से भी क्वेश्चन दे रहे हैं और प्रेसिडेंट से भी क्वेश्चन दे रहे हैं। तो आपको सभी को देखकर जाना है। राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है? तो कमल नाथ हैं। कमलनाथ राजस्थान के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चंद्रयान टू को किस व्हीकल से भेजा गया था? चंद्रयान टू से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन थे। चंद्रयान टू को किस व्हीकल से भेजा गया था? तो G S L V M K three से इसे भेजा गया था, चंद्रयान टू को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। एलपीजी गैस किसका मिश्रण है? एलपीजी गैस किसका मिश्रण है? तो ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण है एलपीजी गैस। एलपीजी गैस में मौजूद रहते हैं ब्यूटेन और प्रोपेन, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2019 का शांति के क्षेत्र में नोबेल प्राइज किसे दिया गया था? नोबेल प्राइज से रिलेटेड क्वेश्चन थे थर्ड शिफ्ट में। तो आपको इथोपिया के प्रधानमंत्री अबी अहमद को 2019 में दिया गया था। और 2020 की बात करें तो 2020 में वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। असम में बिहू किस माह में मनाया जाता है? बिहू पर्व जो है असम का किस माह में मनाया जाता है? इस टाइप के क्वेश्चन थे। तो आपका होगा अप्रैल माह में मनाया जाता है बिहू पर्व असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन कब हुआ? तो आपको याद रखना है असहयोग आंदोलन आपका 5 सितंबर 1920 को हुआ। अगर डेट पूछे तो 5 सितंबर और ईयर पूछे तो 1920 आपका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारूप ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? तो आपका राइट आंसर होगा भीमराव अंबेडकर। भीमराव अंबेडकर जो कि प्रारूप ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे। तो आपको याद रखना है भीमराव अंबेडकर प्रारूप ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष हैं। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट है, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? तो 1942 ईस्वी में भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। इसे अगस्त क्रांति के नाम से भी जानते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलिकट झील कहाँ स्थित है? पुलिकट झील कहाँ स्थित है? तो आपके ऑप्शन में जो होगा आंध्र प्रदेश होगा तो आंध्र प्रदेश दीजिएगा और तमिलनाडु होगा तो तमिलनाडु दीजिएगा, क्योंकि पुलिकट झील दोनों जगह है तो आपके ऑप्शन के हिसाब से सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, heart and soul article of the constitution. तो आपका राइट आंसर होगा article 32। Heart and soul article of the constitution किसके अंतर्गत आते हैं, किस आर्टिकल के अंतर्गत आते हैं? तो आपका राइट आंसर होगा आर्टिकल 30, अनुच्छेद 32। इंडिया इंडिपेंडेंट एक्ट 1947 कौन लाया? आपका क्वेश्चन आया था इंडिया इंडिपेंडेंट एक्ट 1947 कौन लाया? तो आपका राइट आंसर होगा Lord Mountbatten. Lord Mountbatten India independent act लाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन आर्मी चीफ 2020 में कौन बने? इंडियन आर्मी चीफ 2020 में कौन बने? तो आपका राइट आंसर होगा Mukund Naravane. Mukund Naravane Indian army chief 2020 में बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ पुस्तक के लेखक कौन हैं? माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ पुस्तक के लेखक कौन है? तो मोहनदास करमचंद्र गांधी इस पुस्तक के ऑथर हैं। आपको याद रखना है, आपका राइट ऑप्शन मोहनदास करमचंद्र गांधी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, स्पोर्ट्स कोचिंग के लिए बेस्ट अवार्ड किसे दिया जाता है? तो आपको द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है स्पोर्ट कोचिंग के लिए बेस्ट अवार्ड। आपको याद रखना है, स्पोर्ट्स कोचिंग के लिए द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2018 का किसे दिया गया? तो अमिताभ बच्चन को दिया गया। अब फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन देखेंगे और सेकेंड शिफ्ट का क्वेश्चन देखेंगे। इसके पहले हम लोग जो देखें थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन था। तो चलिए चलते हैं। क्रिस्टल अवार्ड 2020 किसे दिया गया? दीपिका पादुकोण को दिया गया। लोकसभा का डिप्टी स्पीकर किस आर्टिकल के अंतर्गत आते हैं? तो आपका राइट आंसर होगा आर्टिकल 93। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3 दिसंबर 2019 को पहली भारतीय महिला पायलट कौन बनी? तो सब लेफ्टिनेंट शिवांगी बनी है भारत की पहली महिला पायलट। दीप्ति साई किस खेल से संबंधित है? दीप्ति साई आपका एथलीट खेल से संबंधित है, ये तेलंगाना की है। यूएन ग्लोबल क्लाइमेट अवार्ड किसे दिया गया? तो इन्फोसिस को दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का लोक नृत्य तो कैलबेला डांस है। ब्रेन ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है? तो आपका सीपीयू को ब्रेन ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है। संविधान दिवस कब मनाया जाता है? 29 दिसंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। और इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आपका होगा डायबिटीज रोग होता है। Sir Garry Sobers field of the player award किसे दिया गया? तो ब्रेन स्ट्रोक को दिया गया। कैंसर इंडेक्स में भारत का स्थान कितना है? तो आठवां स्थान है। और पहले स्थान की बात करें तो पहले स्थान पर ऑस्ट्रेलिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। इंडेक्स से क्वेश्चन पूछ रहे हैं, आपको इंडेक्स से देख के जाना है। Pankaj Advani world billiard championship कितनी बार जीते हैं? तो आपका राइट आंसर होगा 23 अटेम्प्ट, 23 बार जीते हैं। Galvanisation of iron ink लोटिंग होते हैं। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स किसे कहा जाता है? तो लॉर्ड डलहौजी को कहा जाता है, जो कि हड़प की नीति अपनाई थी। हड़प की नीति से संबंधित है तो डलहौजी। ब्रंट शुगर पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो अवनी दोषी बरंट शुगर पुस्तक के ऑथर हैं। चीफ ऑफ द जस्टिस को हटाने की प्रक्रिया क्या है? तो महाभियोग लगाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी कब सुल्तान बना? अलाउद्दीन खिलजी बारह सौ छियानवे में सुल्तान बना। नागालैंड की राजधानी पूछा था तो नागालैंड का राजधानी आपका होगा कोहिमा। इंडियन स्टेटिकल इंस्टीट्यूट, तो आपका राइट आंसर होगा पीसी महालनोबिस।
राज्य राजधानी से क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, तो जिसका भी एग्जाम अभी नहीं हुआ है तो राज्य राजधानी को भी देख कर जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइलेंट वैली किस राज्य में है? केरल राज्य में है। यहाँ से आपका सेकेंड शिफ्ट का क्वेश्चन शुरू होता है। कांडला पोर्ट का नया नाम क्या है? दीनदयाल पोर्ट है। गोवा लिबरेशन डे कब मनाया जाता है? तो 29 दिसंबर को गोवा लिबरेशन डे मनाया जाता है। तीरंदाजी खेल किस देश के राष्ट्रीय खेल हैं? तो आपका राइट आंसर होगा भूटान। तीरंदाजी खेल राष्ट्रीय खेल जो है भूटान के हैं। नेक्स्ट है, मालदीव के राष्ट्रपति कौन है? तो मालदीव के राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोले हैं। मध्य प्रदेश के एडिशनल गवर्नर कौन है? तो आनंदीबेन पटेल हैं, जो कि यूपी के भी हैं और मध्य प्रदेश के हैं। मध्य प्रदेश के एडिशनल हैं और यूपी के गवर्नर भी हैं। सागा डांस कहाँ का नृत्य है? सागा डांस आपका सिक्किम के नृत्य है। साहित्य अकेडमी अवार्ड किसे दिया गया? साहित्य अकेडमी अवार्ड किसे दिया गया? तो आपका होगा शशि थरूर और नंदकिशोर आचार्य को साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ओजोन परत किस मंडल में पाया जाता है? ओजोन परत आपका समताप मंडल में पाया जाता है, जो कि 10 किलोमीटर से 50 किलोमीटर इसकी रेंज है। सरदार पटेल की मूर्ति को बनाने वाले कौन कंपनी थे? तो जिमांगजी टोकिन कंपनी, जो कि चाइनीज कंपनी थे। बीसीसीआई 2018-19 का अवार्ड किसे दिया गया? बीसीसीआई 2018-19 का अवार्ड किसे दिया गया? तो जसप्रीत बुमराह, अंजुम चोपड़ा, दिलीप जोशी, पूनम यादव, शेफाली वर्मा, मिलिंद कुमार और नीतीश राणा को दिया गया। बीसीसी अवार्ड से क्वेश्चन थे, इसलिए हम सभी को बता दिए। 2019 का मिस यूनिवर्स कौन रहा? तो जोजी बिनी टुंजी रहा। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किसे दिया गया? रोहित शर्मा, विनेश फोगाट, रानी रामपाल और मनिका बत्रा को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया। तो ये थे Gk Gs करंट अफेयर का कुछ क्वेश्चन जो कि आज 12 अक्टूबर को एग्जाम में पूछा गया। सीएचएसएल के एग्जाम में आप लोग अच्छे से दिए होंगे और जिसका भी है अच्छे से दीजिएगा, उसके लिए बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।